Hello guys, it's Piyush and welcome back to my channel. तो आज आपको इस वाली video में बताऊंगा आप अपने घर पर अपनी गाड़ी का lockdown में कैसे केयर कर सकते हैं, क्योंकि lockdown में गाड़ी इतना नहीं चल पाती है बाहर रोड पर, तो आप अपनी गाड़ी की केयर किस तरीके से कर सकते हैं, क्या ऐसे precautions ले सकते हैं या क्या टेक केयर कर सकते हैं अपनी गाड़ी की। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो मेरी गाड़ी पर पहले से कवर डला हुआ था, मैंने इसको अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से हटा लिया है। आप चाहें तो पूरा हटा सकते हैं। तो चलिए अब अंदर चलते हैं, देखते हैं क्या करना है।
तो जैसा कि अभी मैं बाहर बता रहा था, हमारी गाड़ी lockdown में खड़ी रहती है घर पर, तो उसकी क्या ऐसी केयर की जाए कि हमारी गाड़ी एकदम जैम ना हो जाए, क्योंकि गाड़ी में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, छोटे-छोटे पार्ट भी होते हैं, बड़े पार्ट भी होते हैं। जैसे बड़ा पार्ट मान लीजिए एक इंजन हो गया, छोटे-छोटे पार्ट हो गए, जैसे कि ये, ये फ़ैन का इधर-उधर करने के लिए हो गया, इसको स्विंग करने वाला फ़ैन की हवा को इधर-उधर स्विंग करने के लिए होता है। तो इसको हम मूव करेंगे तो थोड़ा बहुत चल जाएगा ये, वरना हो सकता है कि इसी पॉइंट पर ये हार्ड हो जाए, यहाँ पर टाइट हो जाए, ये इजीली मूव ना हो पाए। तो ये तो छोटी चीज़ है, हम सबसे बड़ी चीज़ से स्टार्ट करते हैं कि गाड़ी में बैटरी होती है, वो एकदम डाउन ना हो जाए, तो उसके लिए हम गाड़ी का इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन दबा देंगे, इग्निशन ऑन कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इग्निशन ऑन कर दिया है, गाड़ी एकदम सही कंडीशन में, देख सकते हैं आप, सारी चीज़ें आ रही हैं गाड़ी में ईजिली। तो अब थोड़ी देर इग्निशन को ऑन रहने देंगे, क्योंकि हमें पता चल चुका है कि गाड़ी का बैटरी जो है डाउन नहीं हुई है, इग्निशन ऑन हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, अपनी गाड़ी में फोर्थ गियर डाल के रखता हूँ, मतलब कोई गियर एंगेज करके रखता हूँ, जिससे कि मेरी गाड़ी रोल बैक ना हो खड़े होने पे। हैंड ब्रेक तो लगा कर रखता हूँ, फिर भी फॉर अ, क्या कहते हैं सेकंड हैंड, मतलब एक बैकअप के लिए मैं गियर को डालकर रखता हूँ, एक एंगेज करके रखता हूँ। तो इसको न्यूट्रल कर देते हैं, जिससे कि फोर्थ गियर में ही एंगेज ना रह जाए गाड़ी, जैम ना हो जाए गियर, क्योंकि इसके अंदर भी ऑयल होता है, वो पहुंच पा रहा है नहीं पहुंच पा रहा है, उसके लिए इसको भी हम अभी न्यूट्रल कर देते हैं। बाकी थोड़ी देर में अभी इसकी बात करेंगे। तो हमने जैसा कि गाड़ी को इग्निशन ऑन कर दिया है, अब इसमें गाड़ी में बटन्स भी होते हैं काफ़ी सारे। इसका बटन ये देख सकते हैं आप, सनरूफ का बटन, सनरूफ भी होती है, म्यूजिक सिस्टम भी होता है, स्पीकर्स होते हैं, सब चीज़ इक्वली हमारी मायने रखती हैं। ये, ये भी होते हैं, ये वाले बटन्स भी होते हैं, जैसा कि मैंने बताया ये भी होता है, ये सब चीज़ होती हैं। तो ये हार्ड ना हो जाए रखी रखी। गाड़ी की रबर्स होती हैं गाड़ी के डोर पर लगी हुई, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, गाड़ी के डोर को मैं खोल के दिखा देता हूँ एक बार। तो ये वाली रबड़ है ना, ये टाइट हो जाती है, जिससे कि ये सूख ना जाए, सुकुड़ ना जाए, एक ही पोजीशन पे ऐसे चिपकी हुई रहेगी तो वो बेकार ना हो जाए, इसलिए हम हर चीज़ का केयर करने की कोशिश करेंगे। तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ गाड़ी के स्टीयरिंग से। तो ये सारे बटन है ना, आप एक एक बार दबा कर देख लीजिए, सही से वर्क कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, सब चीज़ करके देख लीजिए। ये सब चीज़ सब दबा कर देख लीजिए कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है। ये मैंने सारी चीज़ दबा कर देख ली है, सब चीज़ प्रॉपरली वर्क कर रही है। आप एम आई डी में चेक कर कर देख सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आपकी गाड़ी टिल्ट एंड टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक आपका स्टीयरिंग है तो आप उसको ऊपर नीचे करके देख सकते हैं, ये भी जैम ना हो जाए। तो इसको भी हम, इसका भी मुझ पे तो अभी ये खाली टिल्ट हो रहा है, टेलीस्कोपिक एडजस्ट नहीं हो रहा है, तो वो आप कर सकते हैं। एक कैमरा मेरे हाथ में लगा हुआ है, तो दोनों हाथ से आप टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों को यूज़ करके देख सकते हैं। अब जैसे कि ये लाइट्स हैं, तो आप इन्हें भी चेक करके देख लीजिए क्या ये वर्क कर रही हैं, इनके बटन्स जो है वर्क कर रहे हैं प्रॉपरली, ये है, ये वर्क कर रहा है प्रॉपरली या नहीं कर रहा है, सब चीज़ें वर्क कर रही हैं अभी तो ईजिली। क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो जाता है, जैसे लास्ट ईयर हुआ था कि lockdown बहुत लंबा लग गया था, तो इस वजह से गाड़ियाँ बहुत बहुत दिन लोगों की खड़ी रही थी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी आ जाती है गाड़ी में कि टायर जो होते हैं वो फ्लैट हो जाते हैं। जैसे कि फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग आता है कुछ कुछ गाड़ियों में, ऐसे ही नीचे से टायर जहाँ से खड़ी हुई होती है गाड़ी, जिधर से नीचे की तरफ लगा हुआ होता है टायर, वहाँ से वो टायर फ्लैट होने लगता है, टायर की शेप बेकार हो जाती है और वो रनिंग में प्रॉब्लम करता है। तो आप उसके लिए भी मैं बताऊँगा आपको बाहर निकल कर गाड़ी से, लेकिन अभी बात कर लेते हैं गाड़ी के अंदर की। तो जैसा कि अभी हमने स्टीयरिंग पूरा चेक कर लिया है, हम ये सारी चीज़ें भी चेक कर लेंगे। अभी मैंने कवर डाला हुआ है गाड़ी पे, गाड़ी आप अपनी गाड़ी का कवर हटा के वाइपर चला के चेक कर सकते हैं, ये सब चीज़ चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको गाड़ी स्टार्ट करनी होगी। मैं गाड़ी को स्टार्ट अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरी गाड़ी पे कवर डला हुआ है, मैं इसको कर लूँगा अभी थोड़ी देर में कवर को हटाकर, या फिर मैंने अभी सुबह ही गाड़ी अपनी स्टार्ट करी थी थोड़ी देर के लिए, तो मेरे दिमाग में आया क्यों ना ऐसा मैं एक वीडियो बनाऊँ और आप लोगों को बताऊँ। तो अब दूसरी चीज़, इसका म्यूज़िक सिस्टम चेक कर लेते हैं हम, इसे ऑन कर देते हैं हम। तो अभी तो मैं रेडियो चला रहा हूँ, अपने मोबाइल से मैं इसे कनेक्ट कर कर गाना चलाने की कोशिश करता हूँ। इसमें सारे स्पीकर ठीक चल रहे हैं, धीरे आवाज़ से बढ़ाएंगे, जैसे कि अभी देख रहे हैं आप, आप अपनी गाड़ी के स्पीकर को थ्री फोर से स्टार्ट कीजिए, धीरे धीरे बढ़ाइए, क्योंकि जो इसके अंदर ब्लैडर होते हैं, इस स्पीकर्स के अंदर ब्लैडर होते हैं, डायफ्राम होते हैं, तो वो जैम ना हो जाएं, सूख ना जाएं, बेकार ना हो जाएं, इसलिए आप गाड़ी को धीरे धीरे, मतलब आवाज़ धीरे धीरे बढ़ाएं और थोड़ी तेज़ करें, मीडियम आवाज़ तक आप जाएं, वन से लेके आप जहाँ तक आपका जाने का मन है वहाँ तक जाएं, गाड़ी को चलाएं, पा-, पाँच से दस मिनट आप इसमें गाने प्ले करें। और ये सब काम आप गाड़ी को स्टार्ट कर कर करिए, ना कि बैटरी पर करिए, क्योंकि आपकी गाड़ी बहुत दिन से खड़ी हुई होगी तो उसकी बैटरी थोड़ी लो होगी। तो आप सबसे पहले गाड़ी को कम से कम दस से पंद्रह मिनट आप इंजन को स्टार्ट रखिए, मूवमेंट होने दीजिए गाड़ी के पार्ट्स के, जो इंजन के पार्ट्स हैं एक एक छोटे छोटे, उसका मूवमेंट होने दीजिए। और एसी भी आप ज़रूर यूज़ करिए कम से कम पाँच मिनट। आप अगर आपकी गाड़ी शेड में खड़ी है तो आप एसी को ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि एसी की जो फ़ैन बेल्ट, बेल्ट होती है, एसी वाली बेल्ट होती है, वो भी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो आप इसको भी, एसी को भी पाँच मिनट लगभग चलाएं और इंजन को कम से कम पंद्रह मिनट आप चला कर रखिए, जिससे कि आपकी बैटरी थोड़ी बहुत डिस्चार्ज होगी तो वो भी चार्ज हो जाएगी, बिल्कुल नीचे नहीं जाएगी उसकी पावर जो है। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, आप ये सारे पार्ट ऊपर नीचे लेफ्ट राइट सारे वेंट्स जो हैं आपके, इनको आप टेस्ट कर कर देख लीजिए कि आपके पार्ट्स सही से काम कर रहे हैं या नहीं। वो वाला भी करके देख लीजिए। जितने भी वेंट्स हैं आपकी गाड़ी में, ये नहीं कह रहा मैं आगे वाले वेंट्स, अगर आपकी गाड़ी में पीछे की तरफ वेंट्स भी हैं तो आप उनको भी चेक कर लीजिए। और एक बड़ी चीज़, आपके मिरर्स हैं, मिरर्स को अप डाउन करके पूरा पूरा करके देखिए। मेरा मिरर पूरा अप डाउन हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं ईजिली हो रहा है, कोई हार्डनेस नहीं आ रही है क्योंकि यहाँ पर रबड़ होती है, उससे हार्ड हो जाता है। अगर आप यूज़ नहीं करेंगे तो वो सूख जाती है। तो शीशे को पूरा नीचे करें, विंडो को पूरा पूरा ऊपर करें। ऐसा आप चारों विंडो के साथ करें। ऑटो वाला सिस्टम भी आप चेक कर कर देख लीजिए, जो ऑटो वाले मिरर्स हैं आपके में, उनको ऑटो पर भी चला कर देखिए आप। ये वाला मिरर मेरा ऑटो पर ईजिली वर्क कर रहा है। ऐसे ही आप चारों चारों विंडो चेक कर सकते हैं। और अब बात आती है सनरूफ की। अगर हम विंडोज़ की बात कर रहे हैं तो हम ये वाला शेड अगर आप डाल के रखा हुआ है, ये वाला शेड, तो आप इस शेड को जो है पीछे कर दीजिए और सनरूफ को आप एक बार खोल कर देख लें। जितने भी पोजीशंस हैं आपकी सनरूफ में, उसको सबको आप चला कर देख लीजिए। पीछे हो गई है पूरी, अब मैं पूरी आगे कर देता हूँ तो ये सनरूफ पूरी आगे हो गई है। अब जैसे कि एक सेटिंग होती है इसमें पीछे से टिल्ट करने वाली, तो आप उसे भी चेक करके देख लीजिए। तो ये टिल्ट भी ईजिली हो रही है। आपका ये है, इसमें पेन ड्राइव या फिर कुछ भी चीज़ इंसर्ट करके और फिर निकाल कर देख लीजिए। ये वाला बटन भी आप यूज़ कर कर देख लीजिए। जितने भी हैं आप क्लच, ब्रेक पेडल और आपका एक्सेलरेटर पेडल सबको यूज़ कर कर देख लीजिए, क्योंकि इनमें भी वायर्स होते हैं, इनकी भी चिप वगैरह या फिर सिस्टम जो भी होता है वो सब चीज़ प्रॉपर वर्क कर रही है, जैम हो गई है या नहीं हुई है, उसको आप प्रॉपरली यूज़ करने के लिए इनको भी एक बार चला कर देख लीजिए ज़रूर। अब मेरी गाड़ी के तो राइट साइड में ये मिरर खुल नहीं सकता क्योंकि इधर चिपकी हुई वॉल है, इतनी जगह नहीं है। अगर आपके पास ऐसी आपके पास गाड़ी इस जगह पर खड़ी है, ऐसी जगह पर खड़ी है जहां आप इजीली सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं, तो आप ये वाले मिरर्स भी फोल्ड अनफोल्ड करके देख लीजिए और सारे गेट्स को खोल कर देख लीजिए एक एक बार। ये वाला गेट मैंने थोड़ा सा खोल देता हूँ जितना खुल पाता है और फिर इसे बंद कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप तो इस तरीके से आप सारे डोर्स को ओपन करके और क्लोज करके देख सकते हैं। तो अब ये पार्ट्स तो ऐसे हैं कि इनमें कोई जैम होने वाला इतना चक्कर नहीं है, फिर भी आप हैंड हेड रेस्ट है, इसको आप ऊपर नीचे कर कर देख सकते हैं। ये आपका हैंड रेस्ट है, इसको भी ऊपर नीचे कर कर देख सकते हैं आप, प्रॉपरली वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सीट में, ये आपकी सीट आगे पीछे हो रही है नहीं हो रही है, इसे स्लाइड कर कर ऐसे ऐसे कर कर देख लीजिए और रिक्लाइन कर कर भी देख लीजिए, ऐसे और ऐसे रिक्लाइन कर कर और अप डाउन कर कर भी आप देख सकते हैं इसको। ड्राइवर साइड के सारे बटन प्रेस कर कर देख लीजिए आप, सारे जितने भी हैं, ऐसे ही को ड्राइवर, पीछे पैसेंजर, सब चीज़ को आप एक्सेस करके देख लीजिए। पीछे वाले भी रियर हेडरेस्ट जो है उन्हें भी आप अप डाउन करके देख सकते हैं और सीट बेल्ट सीट बेल्ट को भी आप ऐसे करके देख सकते हैं, खींच कर और वापस अंदर कर कर देख सकते हैं। और इसके लॉक में भी आप एंगेज कर कर देख सकते हैं, जैसे कि ये वाला लॉक है तो आप इसमें भी सीट बेल्ट को लगाइए और फिर अनहुक कर दीजिए सीट बेल्ट को। तो ये सब चीज़ें गाड़ी के अंदर हैं जो आप एक्सेस करके देख सकते हैं। पीछे की तरफ भी अगर हमारे बल्ब है केबिन वाला, उसको भी आप एक्सेस कर कर देख सकते हैं।
वो भी प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ग्लोव कंपार्टमेंट रह गया, इसको भी आप चेक कर कर देख लीजिए, इसके अंदर जो लाइट है वो प्रॉपरली जल रही है या नहीं जल रही है या उसमें कोई प्रॉब्लम है। और इसको भी आप लॉक को कर कर देख सकते हैं कि क्या प्रॉपरली वर्क हो रही है सब चीज़ या नहीं। तो ये तो गाड़ी के अंदर से हर चीज़ हो गई। गाड़ी आप ये सारी चीज़ें इतने भी आप गाने वगैरह चलाएं अपनी गाड़ी में, चला कर देखें या जो भी चीज़ करें, आप कम से कम गाड़ी को पंद्रह मिनट तक स्टार्ट कर कर रखें। और फ्यूल का ज़रूर ध्यान रख लीजिए, अगर आपकी गाड़ी को आप दस पंद्रह दिन के लिए खड़ी कर रहे हैं तो फ्यूल इसमें फिल करा कर रखें कम से कम आधा टैंक। हो सकता है कहीं आपको इमरजेंसी में जाना पड़ जाए तो, और अगर पेट्रोल पंप या फिर फ्यूल पंप जो भी हैं वो खुले हुए नहीं मिलते हैं या किस वजह से उन पर भीड़ रहती है तो आपको वहाँ वेट ना करना पड़े। तो फ्यूल भी आप अपनी गाड़ी में कम से कम हाफ टैंक तो रखें। तो जैसा कि मैं बता रहा था कि मैं अपने गियर बॉक्स को एंगेज कर कर रखता हूँ एक कोई सा गियर, तो आप गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद क्लच प्रेस कर कर सारे गियर एक बार एटलीस्ट डाल कर देख लीजिए। और अगर आपके घर में जगह है जहाँ पर आपकी गाड़ी पार्क है तो वहाँ पर गाड़ी को थोड़ा बहुत आगे पीछे कर कर देख लीजिए। और अब जब आप गाड़ी को खड़ी करें तो थोड़ा सा आगे या थोड़ा सा पीछे खड़ी करें, जिससे कि जो टायर नीचे ज़मीन से लगा हुआ था उसका पोर्शन आगे या पीछे हो जाए और दूसरा पोर्शन नीचे ज़मीन से लग जाए। तो आप सारे गियर एंगेज कर कर देख लीजिए, क्लच प्रेस कर कर कीजिएगा, विदाउट क्लच मत कीजिएगा, चाहे आप गाड़ी बंद करके कर रहे हो चाहे गाड़ी स्टार्ट करके कर रहे हो। एक बार करिए, ज़्यादा बार करने की ज़रूरत नहीं है। खड़ी गाड़ी पर भी आप गियर बॉक्स यूज़ करेंगे तो उसमें भी प्रॉब्लम है। तो ये गाड़ी के हेडलाइट्स हैं, इनको भी आप चला कर देख लीजिए। सारी सेटिंग्स में आप इनको ऑन कर कर देख लीजिए, ऊपर नीचे इसको कर कर देख लीजिए कि क्या हेडलाइट लेवलर ठीक से काम कर रहा है, हेडलाइट लेवल हो रही है नहीं हो रही है, हाई बीम वर्क कर रही है, पार्किंग लाइट वर्क कर रही है, हेडलैम्प वर्क कर रही है, फॉग लैम्प वर्क कर रही है, केबिन की ब्राइटनेस कम ज़्यादा हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। और आप यहाँ से अपने बोनेट को खोल सकते हैं और उसे खोल कर एक बार सब चीज़ चेक कर सकते हैं क्या प्रॉपरली अंदर सब चीज़ है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इंजन बे में। तो जैसा कि मैं बता रहा था, टायर के लिए टायर आपके यहाँ से लगे हुए हैं तो ये फ्लैट हो जाते हैं कई बार जब आपकी गाड़ी बहुत दिन तक नहीं चलती है, एक ही जगह पर खड़ी रहती है, तो आप गाड़ी को थोड़ा बहुत आगे या पीछे कर कर देख सकते हैं अगर आपके यहाँ पर जगह है तो। वरना आप किसी काम से बाहर जा रहे हैं तो अगर आपके घर में एक से ज़्यादा गाड़ी है तो आप रोटेशन करते रहिए गाड़ियों का, जिससे कि आपके टायर प्रॉपरली वर्क करते रहें, ब्रेक्स भी आपके प्रॉपरली वर्क करते रहें और गाड़ी में हवा ना ही ज़्यादा रखिए ना ही एकदम कम रखिए, बीच में हवा रखिए, मीडियम सेटिंग्स पर आप हवा रखिए अपनी गाड़ी की। और सारी लाइट्स वगैरह आप चेक कर सकते हैं कि सब प्रॉपरली वर्क कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। जैसा कि हमारी इस गाड़ी में ये वाला सेंसर है, आप हाथ अंदर लेके जाएंगे, पैसिव एंट्री है, तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं, इस वाले डोर पे भी और उस वाले डोर पे भी क्या ये प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। और ये वाली स्ट्राइप्स भी चेक कर सकते हैं क्या गाड़ी बंद हो रही है इससे या नहीं हो रही है। मेरी गाड़ी बंद हो रही है इससे, क्योंकि यहाँ पर भी गंदगी जमा होने की वजह से सेंसर ब्लॉक हो सकता है या कोई प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसे आप यूज़ करते रहिए।
तो अब गाड़ी के पार्ट्स के बारे में तो हमने बात कर ली, जितने भी पार्ट्स हैं उनको हम सबको ऑन ऑफ या फिर खोल के और बंद करके चेक कर सकते हैं उनकी प्रॉपर वर्किंग के लिए, चेक करने के लिए। अब बात आती है गाड़ी, जैसे देख सकते हैं आप मेरी गंदी हो रही है गाड़ी, जबकि गेट बंद है सारे, फिर भी थोड़ी थोड़ी धूल आती ही है, एटमॉस्फेयर में थोड़ी धूल होती है। तो आप कोशिश करिए इसको साफ़ जितना कर सकें उतना साफ़ कर लें। लगभग एक हफ्ते में या फिर दस दिन में आप इसको साफ़ कर लें, क्योंकि देख सकते हैं आप यहाँ पर गंदगी काफ़ी जमा हो रही है। और अगर मैं इसे साफ़ नहीं करूँगा तो इसके ऊपर एक और लेयर चढ़ जाएगी, उसके ऊपर एक और लेयर चढ़ जाएगी, तो जो सबसे नीचे वाली लेयर होगी ना इसमें वो जमी रह जाएगी। आपको काफ़ी उसमें मशक्क़त करनी पड़ेगी साफ़ करने के लिए, जब जाके साफ़ होगी। तो आपको ज़्यादा कोशिश ना करनी पड़े, ज़्यादा ताकत ना लगानी पड़े, ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, उसके लिए आप रेगुलरली अपनी कार को एक गीले कपड़े से ये सब धूल को आप साफ़ कर सकते हैं अंदर से। तो इस वाली video में मुझसे जितना हो सकता था, जो मुझे लगा कि ये सब चीज़ें बता देनी चाहिए और अपनी कार के साथ करनी चाहिए। और आप अपनी कार को बाहर से भी वॉश कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप अपनी गाड़ी पर ज़्यादा गंदगी जमा करके रखेंगे तो वही जो मैंने अभी इंटीरियर के लिए बताया वही सेम केस आपके एक्सटीरियर के साथ भी बिलोंग करता है। एक्सटीरियर के साथ भी वही केस होगा कि गंदगी लेयर पे लेयर चढ़ती जाएंगी और वो पहली वाली लेयर जो है, इनिशियल लेयर जो होती है, सबसे फर्स्ट लेयर, वो साफ़ नहीं हो पाएगी ईजिली और वो गाड़ी के कलर को डल भी कर सकती है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपकी गाड़ी धूप में खड़ी रहती है तो सबसे पहले तो आप अपनी गाड़ी पर कवर डाल कर रखें, बॉडी कवर जो होता है। और अगर हो सके तो गाड़ी को आप शेड में खड़ी रखें, ना कि आप गाड़ी को अपनी धूप में खड़ी रखें। धूप से आपके कलर पे भी इफेक्ट पड़ेगा और गाड़ी के पार्ट्स भी हैं वो गर्म होके, जैसे कि मैंने बताया रबर्स, वो गर्म होके ख़राब हो जाती हैं। और जैसे कि इस, इस गाड़ी में पीछे की तरफ भी एक टायर है तो वो भी रबड़ है, वो भी ख़राब हो सकता है अगर धूप में ज़्यादा देर खड़ा रहेगा तो, अंडर द सन खड़ा रहेगा तो। तो उसको आप प्लीज़ अपना मैनेज करें हो सके गाड़ी को, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि शेड में आपकी गाड़ी खड़ी रहे। कवर फिर भी डाल के रखिए, आपकी गाड़ी शेड में है, घर के अंदर है या कहीं पे भी है, बॉडी कवर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वेदर कंडीशन जितनी भी होती है हर चीज़ से बचा कर रखता है। स्क्रैचेज आप निकलेंगे इधर से उधर तो उसमें जो स्क्रैचेज आएंगे आपकी गाड़ी पर वो भी आपके इससे बच सकते हैं, कवर डाल के रखेंगे तो आप। तो ये मेरी तरफ से इतना ही था, मैं जितना बता सका इतना बता चुका हूँ मैं। बाकी आपको अगर कुछ ऐसी चीज़ लगती है जो मुझसे रह गई हो, जो हमें केयर रखनी चाहिए अपनी गाड़ी की lockdown में, अगर गाड़ी हमारी नहीं चल पा रही है, घर में खड़ी ही है, एक जगह पर खड़ी है, नहीं यूज़ हो पा रही है, तो वो हम क्या कर सकते हैं, प्लीज़ आप कमेंट में जाकर बताइए। और मैंने एक न्यू चैनल स्टार्ट किया जिसमें मैं अपनी डेली लाइफ व्लॉग्स डालता हूँ, उसका लिंक आपको इधर की तरफ आ रहा होगा, वो जाकर आप चेक कर सकते हैं। प्लीज़ सपोर्ट करिए मुझे भी उस चैनल पर, जैसा कि आप इस चैनल पर सपोर्ट कर रहे हैं। और प्लीज़ सब्सक्राइब करना और video को लाइक, लाइक करना ज़रूर ज़रूर कर दीजिए, ना भूलें इस चीज़ को करना, क्योंकि मैं अगर ऐसी ही कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आऊँगा तो वो आप मिस कर जाएंगे और मेरी भी मेहनत काम नहीं आ पाएगी आप लोगों के, आप लोगों के लिए, और वो सिर्फ रखी रह जाएगी मेरे चैनल पर, अपलोडेड रह जाएगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। जाते जाते मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट video में किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब के लिए bye bye, tata and peace out.